जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में रोजाना नए अपडेट के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ।
रहा हूँ आप मेरी वीडियो को फास्ट कैसे कर सकते हैं। जैसा कि मान लो आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो ये लाइव वाले कैंडिडेट नहीं कर सकते, जो बाद में देख रहे हैं उन्हीं के लिए सिर्फ और सिर्फ। आपको क्या करना है, सबसे पहले जो ऊपर तीन डॉट्स दे रखी है इन पर क्लिक करना है। तो इन पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। उसके बाद में आपको ये देखिए प्लेबैक स्पीड का ऑप्शन दिखा रखा है, यहाँ पे नॉर्मल है आपके मोबाइल में। अगर आपको मेरी वीडियो स्लो लग रही है या धीरे लग रही है तो आप इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में ऑप्शन आ जाएगा इस प्रकार से। तो अगर आपको ज़्यादा फास्ट करनी है तो आप 1.5 पे कर लीजिए, यहाँ से बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगी वीडियो। अगर आपको इस पर क्लिक नहीं करना है, आपको थोड़ा बहुत फास्ट करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है 1.25 पे। इस पर क्लिक करने के बाद में क्या होगा, ये वीडियो थोड़ी फास्ट हो जाएगी।
हाँ जी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Ajju education पर। तो दोस्तों जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन। तो दोस्तों रोज़ाना शाम को हम आठ बजे लगाते हैं ऑनलाइन टेस्ट की क्लासेस। आज सुबह हमने क्लास लगाई थी, यानी ऑनलाइन टेस्ट लिया था आपका टेस्ट नंबर सात। तो हम दोबारा से ले रहे हैं, लेकिन इसमें सभी के सभी क्वेश्चन हमने चेंज कर दिए हैं क्योंकि वो क्लास ख़राब हो गई थी दोस्तों, सही तरीके से लग नहीं पाई थी, इसी वजह से हम टेस्ट नंबर सात द्वारा ले रहे हैं आपका। इसमें सभी के सभी क्वेश्चन दूसरे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। तो जो candidate A L P C B T two की तैयारी कर रहे हैं, जो कैंडिडेट DMRC की तैयारी कर रहे हैं या जो कैंडिडेट I T I कर रहे हैं ELECTRICIAN ट्रेड से, उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये क्लास। और आपको आंसर टाइप करना है, जैसे मान लो पहले क्वेश्चन का आंसर है ए, तो आपको इस प्रकार से टाइप करना है। अगर दूसरे क्वेश्चन का आंसर बी है तो दो लगाकर आके बी टाइप करना है आपको। जैसे तीसरे का सी है तो तीन नंबर लगा के आपको सी टाइप करना है, जिससे कि हमें पता चल सके आप कौन से क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का जुड़ने के लिए। चलिए स्टार्ट करें। आज का हमारा पहला प्रश्न है, जल्दी से टाइप कर दीजिए कमेंट बॉक्स में। आज हम जल्दी से कराएंगे आपको क्वेश्चन सभी के सभी। बहुत सारे कैंडिडेट्स कमेंट करते हैं सर आप जल्दी करवाइए। तो स्लिप रिंग प्रेरण मोटर में प्रयुक्त तीनों वाइंडिंग्स का संयोजन सामान्यतः होता है, डेल्टा संयोजन, स्टार संयोजन, दोनों या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। स्लिप रिंग प्रेरण मोटर में प्रयुक्त तीनों वाइंडिंग्स का संयोजन सामान्यतः होता है, यानी जो तीनों वाइंडिंग्स होती है उनका संयोजन किस प्रकार का होता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा, बहुत सारे कैंडिडेट्स सही कर रहे हैं, तो इसका आंसर होगा दोस्तों स्टार संयोजन, यानी बी आंसर हो जाएगा। हमेशा स्टार संयोजन किया जाता है। अगला हमारा प्रश्न है दो नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके।
स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में कौन सा स्टार्टर उपयोग में लिया जाता है? ये बहुत ही बार एग्जामों में पूछा भी गया है और हो सकता है मैंने पिछले टेस्टों में ये क्वेश्चन दिया भी है, अगर नहीं दिया तो आप देख लीजिए। तो स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में कौन सा स्टार्टर काम में लिया जाता है? ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर या स्टार डेल्टा स्टार्टर या रोटर प्रतिरोध स्टार्टर या D O L starter. D O L का मतलब होता है डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब आपका, यानी रोटर प्रतिरोध स्टार्टर, सही आंसर हो जाएगा इसका। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों तीन नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके आंसर। शेडेड पोल मोटर की दक्षता कितने प्रतिशत होती है? जल्दी से बता दीजिए। यानी जो शेडेड पोल मोटर होती है उसकी दक्षता कितने प्रतिशत तक होती है? दस से चालीस, पाँच से पैंतीस प्रतिशत या पाँच से तीस प्रतिशत के बीच में या दस प्रतिशत से पचास प्रतिशत के बीच में? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं। तो कोई बात नहीं दोस्तों, गलत कर रहे हैं तो वो भी समझ लीजिए, क्योंकि एक बार गलती होती है उसके बाद में आपको सही आंसर का पता चलता है ना, तो आप बाद में कभी नहीं भूलोगे उस क्वेश्चन को। गलती होने से ही सबक मिलता है। तो शेडेड पोल मोटर की दक्षता कितने प्रतिशत होती है दोस्तों? अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको याद रखना है, इसका आंसर हो जाएगा पाँच से पैंतीस परसेंट, यानी B option. Shaded pole motor की जो दक्षता है वो होती है पाँच प्रतिशत से पैंतीस प्रतिशत के बीच में। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों तीन चार नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। टेप रिकॉर्डर में कौन सी मोटर काम में ली जाती है? जल्दी से बता दीजिए। टेप रिकॉर्डर होता है तो उसमें कौन सी मोटर काम में ली जाती है? Universal motor, shaded pole motor, capacitor start motor या रिपल्सन मोटर? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। तो दोस्तों अगर आप किसी भी कैंडिडेट ने पिछले टेस्ट देखकर नहीं देखे तो देखकर देख सकते हैं, सभी के वीडियो अवेलेबल है। हाँ, आज जो सुबह आपका टेस्ट लिया था उसका वीडियो मैंने प्राइवेट कर दिया है क्योंकि उसमें गलतियाँ हो गई थी इसी वजह से। तो हम आपके लिए बेहतरीन वीडियोस लेकर आएंगे आगे। तो आप सभी से निवेदन है, जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। इसका आंसर हो जाएगा बी, शेडेड पोल मोटर, यानी जो टेप रिकॉर्डर्स होते हैं उनमें हमेशा शेडेड पोल मोटर ही काम में ली जाती है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों पाँच नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। कैपेसिटर स्टार्ट प्रेरण मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क कितना होता है? अधिक होता है, कम होता है या शून्य होता है या नियत होता है? जल्दी से बता दीजिए।
तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब वैसे सही कर रहे हैं। आपकी तैयारी अच्छी है, आपनी आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी आगे आने वाले एग्जामों में। आप करते रहिए इसी प्रकार से तैयारी। कैपेसिटर स्टार्ट प्रेरण मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क कितना होता है? बहुत सारे कैंडिडेट्स जवाब सही कर रहे हैं। तो दोस्तों मैं अपने कमेंट भी छोड़ रहा हूँ नीचे कमेंट बॉक्स में, आप देख लीजिए। कुछ कैंडिडेट्स के नाम भी टाइप हो रहे हैं। हाँ तो इसका बिल्कुल सही जवाब आ रहा है आप सभी के। इसका आंसर हो जाएगा अधिक, यानी ए ऑप्शन सही है। यानी जो कैपेसिटर स्टार्ट प्रेरण मोटर होती है उसका स्टार्टिंग टॉर्क हमेशा अधिक होता है। ए आंसर हो जाएगा इसका। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों छः नंबर। अगर आपको कोई गलती लगती है मेरे द्वारा दिए गए क्वेश्चन में तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना और मैं माफ़ी चाहता हूँ। यूनिवर्सल मोटर की बनावट किस मोटर की तरह होती है, जल्दी से बता दीजिए। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। शेडेड पोल मोटर की तरह, इंडक्शन मोटर की तरह, या डीसी सीरीज मोटर की तरह, या रिपल्सन मोटर की तरह, जल्दी से बता दीजिए। बिल्कुल सही जवाब आ रहा है बहुत सारे कैंडिडेट्स का। हाँ तो इसको तो पता ही है सभी को, इस क्वेश्चन के बारे में बहुत बार पूछा भी गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डीसी सीरीज मोटर की तरह, यानी सी आंसर। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों सात नंबर, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, DMRC में भी आया हुआ है। मिक्सर ग्राइंडर में कौन सी मोटर काम में ली जाती है? Shaded pole motor, universal motor, capacitor start motor या स्थायी कैपेसिटर मोटर। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए। तो दोस्तों जिसने भी अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने के लिए लिंक दिया गया है, वहाँ से कर लीजिए ज्वाइन। हाँ तो इसका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब आ रहा है बहुत सारे कैंडिडेट्स का, यूनिवर्सल मोटर बी आंसर हो जाएगा इसका सही, यानी मिक्सर ग्राइंडर में हमेशा यूनिवर्सल मोटर काम में ली जाती है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों आठ नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। तुल्यकालिक मोटर में उत्पन्न होने वाले जो हंटिंग दोष का दूसरा नाम क्या होता है? यानी हंटिंग दोष का दूसरा नाम क्या होता है जो तुल्यकालिक मोटर में उत्पन्न होता है? डैपिंग, कंडेंसिंग, फेज स्विंगिंग या उपरोक्त सभी। यानी हंटिंग दोष को क्या बोलते हैं, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। डैपिंग बोला जाता है या कंडेंसिंग या फेज स्विंगिंग या उपरोक्त सभी, जल्दी से बता दीजिए। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है।
तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा फेज स्विंगिंग, यानी सी आंसर। हमेशा जो तुल्यकालिक मोटर होती है उसमें जो उत्पन्न होने वाला हंटिंग दोष होता है उसका दूसरा नाम होता है फेज स्विंगिंग, यानी फेज स्विंगिंग भी बोला जा सकता है इसको। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों नौ नंबर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, बिल्कुल ही सिंपल सा क्वेश्चन है न्यूमेरिकल। चार पोल वाली तुल्यकालिक मोटर की घूर्णन गति 50 हर्ट्ज दे रखी है, तो इस स्रोत फ्रिक्वेंसी पर इसकी घूर्णन गति कितनी होगी? जल्दी से बता दीजिए। पाँच हज़ार सॉरी पाँच सौ आर पी एम, छः सौ आर पी एम, एक हज़ार आर पी एम या पंद्रह सौ आर पी एम? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। तो कुछ कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है, तो चलिए मैं बता देता हूँ आपको इसके बारे में। तो इसका सूत्र होता है दोस्तों एन एस बराबर में एफ, एफ है दोस्तों यहाँ पे एफ गुणा में 120, ये सूत्र होता है, बटे में पी यानी पोल्स की संख्या। एफ दे रखा है 50 हर्ट्ज और 120 सूत्र में लिखा हुआ है और पी दे रखा है पोल्स 4, ये देखिए, ठीक है। अब हम सूत्र में रख के देखते हैं, तो 50 गुणा में 120 बटे में आ जाएगा 4, 4 से काटा 30 आ गया और 30 को 50 से गुना किया आ गया 1500, यानी इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों डी। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने जवाब वैसे सही दिया है, तो इसका आंसर 1500 हो जाएगा। आपको सूत्र याद रखना है, एन एस बराबर में एफ गुणा में 120 बटे में पी। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों 10 नंबर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दीजिए इसका आंसर। तुल्यकालिक मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क कितना होता है? शून्य, इकाई या उच्च या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके, यानी जो तुल्यकालिक मोटर होती है उसका स्टार्टिंग टॉर्क कितना होता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं इसका आंसर। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर बिल्कुल सही आ रहा है बहुत सारे कैंडिडेट्स का, तो आज ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका। इसका आंसर हो जाएगा ए, यानी शून्य होता है तुल्यकालिक मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों ग्यारह नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके, अल्टरनेटर के रोटर को घुमाने वाली MACHINE को क्या बोलते हैं? Salient pole, prime mover, turbine या जनरेटर? जल्दी से बता दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है।
तो दोस्तों मैंने देखा है पिछले टेस्टों से बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो रोज़ाना टेस्ट देते हैं लाइव, तो इनकी अच्छी तैयारी है, अच्छी मेहनत कर रखी है, तो आपकी मेहनत भी रंग लाएगी आने वाले एग्जामों में। तो अल्टरनेटर के रोटर को घुमाने वाली MACHINE क्या कहती है? बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब वैसे सही है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी प्राइम मूवर बोला जाता है, यानी प्राइम मूवर कहते हैं उसे जो अल्टरनेटर के रोटर को घुमाती है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों बारह नंबर, जल्दी से बता दीजिए, बिल्कुल ही सिंपल सा न्यूमेरिकल है। यदि कोई आठ पोल अल्टरनेटर 600 आरपीएम राउंड प्रति मिनट की घूर्णन गति पर कार्यरत है तो इसकी आवृत्ति क्या होगी? मैंने पिछले टेस्ट में भी बताया था आपको इसका सूत्र, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। आठ पोल अल्टरनेटर 600 आरपीएम की घूर्णन गति पर कार्यरत है तो इसकी आवृत्ति क्या होगी? तो कुछ कैंडिडेट तो कर रहे होंगे दिमाग में, इसका आंसर दे ही देंगे, लेकिन कुछ कैंडिडेट नहीं दे पाएंगे। चलिए मैं बता देता हूँ। तो दोस्तों इसका आंसर होगा एफ बराबर में, सूत्र होता है इसका एफ बराबर में पी एन बटे में 120। ठीक है दोस्तों, पोल्स दे रखे हैं आठ है और एन का मतलब होता है घूर्णन गति, यानी आठ गुना में हो जाएगा 600 बटे में 120। चलिए बता देता हूँ आपको करके, आठ हो गया गुना में 600 बटे में 120, एक जीरो से ये जीरो गई, बारह से काटा आ गया पाँच, पाँच को आठ से गुना किया आ गया चालीस, बी आंसर। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा बी। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने जवाब दे दिया है इसका, यानी इसका आंसर होगा बी। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों तेरह नंबर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए, अल्टरनेटर द्वारा उत्पन्न वोल्टेज किस पर निर्भर करती है? अल्टरनेटर द्वारा जो उत्पन्न होने वाली वोल्टेज होती है वो किस पर निर्भर करती है? जल्दी से बता दीजिए, कमेंट बॉक्स में आंसर टाइप कर दीजिए। क्षेत्र धारा पर, पोल धारा पर, या रो, रोटर धारा पर, या उपरोक्त सभी। यानी जो अल्टरनेटर में उत्पन्न होने वाली वोल्टेज होती है वो किस पर निर्भर करती है? तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, क्षेत्र धारा पर। हमेशा जो अल्टरनेटर में उत्पन्न होने वाली वोल्टेज होती है वो हमेशा क्षेत्र धारा पे ही डिपेंड करती है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों चौदह नंबर, एम जी सेट का अर्थ क्या होता है?
एम जी सेट का अर्थ क्या होता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। मोटर जनित्र सेट, मेटल जनित्र सेट, मोटर जंक्शन सेट बोला जाता है या क्या बोला जाता है इसको, या इनमें से कोई नहीं। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है इसमें। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल सही जवाब आपका मोटर जनित्र सेट। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों पंद्रह नंबर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए इसका आंसर। सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर की अधिकतम डीसी धारा आउटपुट कितनी होती है? पचास एम्पियर, सौ एम्पियर, एक सौ पचास एम्पियर या दो सौ एम्पियर। तो जिन भी कैंडिडेट को क्लास अच्छी लग रही है प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। हम आपके लिए कल शाम को आठ बजे लेके आएंगे इसी यूट्यूब चैनल पे ONLINE TEST आठ नंबर। तो जुड़े रहिएगा और साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए जिसने भी नहीं किया है। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको अच्छा लग रहा है, अगर नहीं लग रहा तो आपकी मर्जी है। तो इसका आंसर बहुत सारे कैंडिडेट्स का सही आ रहा है वैसे आंसर इसका। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सौ एम्पियर। अगर मेरे द्वारा कोई गलती हो रही है तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना और माफ़ी चाहता हूँ आपसे। तो इसका आंसर हो जाएगा सौ एम्पियर, यानी सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर होता है उसके अधिकतम जो डीसी धारा होती है आउटपुट वो हमेशा सौ एम्पियर होती है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों सोलह नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। बिल्कुल ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इन्वर्टर का मुख्य कार्य क्या होता है? डीसी को एसी में परिवर्तित करना या बैटरी को आवेशित करना या ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। जल्दी से बता दीजिए। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। हाँ तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा, बहुत अच्छा जवाब दे रहे हो आप। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी ए और बी दोनों। यानी इन्वर्टर होता है वो डीसी को एसी में परिवर्तित करता है और साथ में बैटरी को भी आवेशित करता है। ठीक है दोस्तों, यानी इसका आंसर ए और बी दोनों हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है सत्रह नंबर, जल्दी से कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिए। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो बाद में कमेंट करते हैं, जिनको क्लासेस अच्छी नहीं लगती, कमेंट करते रहते हैं सर फास्ट कराइए, फास्ट पढ़ाओ यार, फास्ट पढ़ाओ, ऐसे बोलते रहते हैं। तो बताइए क्या करें उनका। तो इसी वजह से मैंने उनको अलग से इंट्रो भी डाल दिया था वीडियो में, आपने देखा होगा वीडियो को फास्ट कैसे कर सकते हैं। तो जो बाद में कैंडिडेट देख रहे हैं वो फास्ट भी कर सकते हैं वीडियो को, जितनी मर्जी हो। तो मोटर की गति नियंत्रक के रूप में निम्न में से कौन सी युक्ति काम में ली जाती है? M G set, S C R या रोटरी परिवर्तक या मेटल रेक्टिफायर। जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके।
तो बिल्कुल सही जवाब आ रहा है बहुत सारे कैंडिडेट्स का, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं। तो भैया आपको याद रखना है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे तो ये, यानी मोटर की जो गत, मोटर की गति नियंत्रक के बारे में पूछा गया है के रूप में निम्न में से कौन सी युक्ति काम में ली जाती है, यानी इसमें होता है S C R, silicon controlled rectifier. अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों, यानी बी हो जाएगा इसका आंसर। अगला हमारा प्रश्न है अठारह नंबर, यदि अचानक मोटर की बॉडी के साथ वाइंडिंग तार छू जाए तो क्या होगा? मोटर धीरे चलेगी या मोटर तेज चलेगी या मोटर विद्युत झटका देगी या मोटर सामान्य रूप से चलेगी? जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है, यानी अचानक मोटर की बॉडी के साथ वाइंडिंग का तार छू जाए तो क्या होगा? तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, मोटर विद्युत झटका देगी, यानी सी आंसर हो जाएगा इसका। बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं बहुत सारे कैंडिडेट्स। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों उन्नीस नंबर, जल्दी से बता दीजिए, यह इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप सभी के लिए। मल्टीप्लेक्स वाइंडिंग में अधिक समांतर पथों के कारण विद्युत धारा के मान पर क्या प्रभाव पड़ता है? यानी जो मल्टीप्लेक्स वाइंडिंग होती है उसमें अधिक समांतर पथ होने के कारण जो विद्युत धारा होती है उसके मान पर क्या प्रभाव पड़ता है? क्या विद्युत धारा का मान बढ़ जाता है या घट जाता है या शून्य हो जाता है या वही रहता है? जल्दी से बता दीजिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, यानी घट जाता है। बहुत सारे कैंडिडेट्स वैसे सही कर रहे हैं, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं। यानी मल्टीप्लेक्स वाइंडिंग होती है उसमें अधिक समांतर पथों के कारण जो विद्युत धारा का मान होता है वो घट जाता है दोस्तों। अगला हमारा प्रश्न है बीस नंबर, जल्दी से बता दीजिए, बिल्कुल ही सिंपल सा क्वेश्चन है। सिनेमा प्रोजेक्टर तथा सर्च लाइट में निम्न में से कौन सा लैंप काम में लिया जाता है? नियॉन लैंप होता है या आरक लैंप या हेलोजन लैंप या ये तीनों? जल्दी से बता दीजिए। जो सिनेमा प्रोजेक्टर होते हैं या सर्च लाइट होती है उनमें कौन सा लैंप उपयोग में लिया जाता है? बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों आरक लैंप, बी ऑप्शन। अगला हमारा प्रश्न है इक्कीस नंबर, भारतीय नियम के अनुसार फ्लोरोसेंट ट्यूब का लोड अधिकतम कितना होता है? सॉरी, यहाँ पे विद्युत और था। भारतीय विद्युत नियम के अनुसार फ्लोरोसेंट ट्यूब का लोड अधिकतम कितना होता है? बीस वाट, चालीस वाट, साठ वाट या अस्सी वाट? जल्दी से बता दीजिए।
बहुत सारे कैंडिडेट्स का वैसे जवाब सही आ रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों बी, यानी 40 वाट। हमेशा जो फ्लोरोसेंट ट्यूब होती है वो 40 वाट की ही होती है अधिकतम क्षमता इनकी, यानी इससे ऊपर नहीं होती फ्लोरोसेंट ट्यूब। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों बाईस नंबर, छत के पंखे को फर्श से न्यूनतम किस ऊंचाई पर लटकाना चाहिए, यानी न्यूनतम ऊंचाई कितनी रखनी चाहिए? 1.5 मीटर, 1.75 मीटर या 2.5 मीटर या 3.3 मीटर, सॉरी 3.0 मीटर या 3 मीटर बोल सकते हैं इसको। छत के पंखे को फर्श से कितनी ऊंचाई पर रखना चाहिए मिनिमम? तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 2.5 मीटर, यानी मिनिमम है वो 2.5 मीटर होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगला हमारा प्रश्न है तेईस नंबर, जल्दी से बता दीजिए एसआई प्रणाली में दाब की इकाई क्या होती है? जल्दी से बता दीजिए। एसआई प्रणाली में दाब की इकाई क्या होती है? पास्कल, पाउंड प्रति वर्ग इंच या ग्राम प्रति वर्ग सेमी या उपरोक्त में से कोई नहीं। जल्दी से बता दीजिए। तो बहुत अच्छा जवाब दे रहे हैं बहुत सारे कैंडिडेट्स जिनको पता है। तो दोस्तों कल शाम को आठ बजे लेके आएंगे हम अगला टेस्ट इसी यूट्यूब चैनल AJJU EDUCATION पर। तो इसका आंसर हो जाएगा पास्कल। बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब बिल्कुल सही आ रहा है। अगला हमारा प्रश्न है दोस्तों चौबीस नंबर, जल्दी से बता दीजिए कमेंट बॉक्स में टाइप करके। रिपल्सन मोटर होती है वो कितनी क्षमता तक बनाई जाती है या कितनी अश्व शक्ति तक बनाई जाती है? पाँच से बीस एचपी तक या दो से दस एचपी के बीच में या दो से बीस एचपी के बीच में या जीरो पॉइंट एक से बीस एचपी के बीच में? जल्दी से बता दीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, DMRC में भी पूछा गया है। रिपल्सन मोटर कितनी अश्व शक्ति तक बनाई जाती है? हॉर्स पावर बोलते हैं हम एचपी। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स का जवाब सही आ रहा है, कुछ कैंडिडेट्स गलत कर रहे हैं। तो दोस्तों इसका आंसर होगा डी, यानी जीरो पॉइंट एक से बीस एचपी के बीच में बनाई जाती है। जीरो पॉइंट एक से बीस एचपी के बीच में बनाई जाती है दोस्तों जो रिपल्सन मोटर होती है। तो अंतिम क्वेश्चन का जवाब आपको ज़रूर देना है। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो वीडियो को देख लेते हैं लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर नहीं देते। दोस्तों आज की क्लास आपको कितनी अच्छी लगी, यानी ये टेस्ट आपको कितना अच्छा लगा? सौ परसेंट, नब्बे परसेंट, सी में है पचहत्तर परसेंट और डी ऑप्शन में है पचास परसेंट, ई ऑप्शन में है पच्चीस परसेंट और एफ ऑप्शन है हमारा जीरो परसेंट। जल्दी से बता दीजिए दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको कितनी अच्छी लगी। सच जल्दी से बता दीजिए। दोस्तों, आज की क्लास आपको कितनी अच्छी लगी जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में। हम आपके लिए अगला टेस्ट लेकर आएंगे कल शाम को आठ बजे इसी यूट्यूब चैनल AJJU EDUCATION पर। आपका भरोसा हमारा साथ। जिसने भी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, फेसबुक पेज का भी, इंस्टाग्राम पेज का भी। और एक और बात बताना चाहता हूं दोस्तों, हमने अपना यूट्यूब चैनल का लोगो चेंज कर दिया है, तो अगर आपको लोगो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, गुड नाइट।
आपने अभी तक AJJU EDUCATION YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका भरोसा हमारा साथ। Click here to subscribe.